Hello students and welcome back to our channel once again. In today's video we are going to discuss about 30 plus most important MCQ of cell the unit of life. Chapter 8 है हमारा 11th class में BIOLOGY के अंदर। सो, इन सभी क्वेश्चंस को आपको एग्जाम से पहले ज़रूर करके जाना है because सभी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर MCQs हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने से हमें बहुत सारा बेनिफिट मिलता है, जिसमें से कि दो बेनिफिट्स मैं आपको अभी के अभी बता देती हूँ। पहला ये कि आपको एग्जामिनेशन, जो भी आपका मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, उसका जो भी आपका एग्जाम पैटर्न होगा वो आपको समझ में आएगा। और दूसरी चीज़ कि आपकी जो वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस हैं, एक सिंगल कंसेप्ट से कितने वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पर फ्रेम हो सकते हैं वो आपको समझ में आएगा। ओके, सो हमारा मिशन है कि हम NEET, AIIMS और जिपमर जैसे बड़े मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम्स के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट BIOLOGY में फुल स्कोर करें और फुल स्कोर करने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा MCQs को प्रैक्टिस करना होगा। सो, उसी सभी आपके इसी काम को मैंने इजी बनाने के लिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस हैं मेरे पास। आपने अगर इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं जिसके अंदर मैंने कई चैप्टर्स को कवर कर लिया है, जिसमें मैंने कई सारे चैप्टर्स के क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कर दिए हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्लेलिस्ट का लिंक ऑलरेडी गिवन है, आप जाकर उसे चेकआउट कर सकते हैं। सो चलिए गाइज यहाँ पर हम शुरू करते हैं। अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, because JIPMER एग्जाम होने तक हम आपको बिल्कुल नहीं छोड़ने वाले हैं, हम आपका पूरा साथ देंगे और ऐसे ही डेली आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराते रहेंगे। ओके, और बेल आइकन को जरूर दबा लेना ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी कोई वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले आए। और लाइक का टारगेट है 250 लाइक्स, प्लीज़ कंप्लीट कर देना। तो चलो शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following cell organelles is responsible for extracting energy from carbohydrates to form ATP? Now, ATP बनाने के लिए जो इनमें से कौन सा सेल ऑर्गेनल है जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है जो कार्बोहाइड्रेट्स में से एनर्जी एक्सट्रैक्ट करता है? हम सभी जानते हैं कि एनर्जी को एटीपी के फॉर्म में स्टोर करके रखा जाता है। ऑप्शन नंबर ए है lysosome, B is ribosome, C chloroplast या D mitochondria. It was a question of NEET 2017. So the correct option here is option number D, mitochondria. ठीक है, सो यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट्स में से एनर्जी कौन निकालता है, कौन एक्सट्रैक्ट करता है? माइटोकॉन्ड्रिया, ताकि उससे वो क्या बना सके, एटीपी। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं यहाँ पर हमारे सेकेंड क्वेश्चन की तरफ। A cell organelle containing hydrolytic enzyme is option number A ribosome, B mesosome, C lysosome या फिर डी माइक्रोसोम। आपको यहाँ बताना है उस सेल ऑर्गेनल का नाम जिसके पास हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं।
So the correct option here is option number C, lysosome. देखिए एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना भूल गई कि आप लोगों का अगर जो भी मैं क्वेश्चंस बोलती हूँ तो जैसे ही मैं ऑप्शंस बोल दूँ आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में सही ऑप्शन टाइप करें, कमेंट करें, ठीक है। और उसके बाद जब मैं आंसर बता देती हूँ तो अगर आपका ऑप्शन सही है तो अपने आप को प्लस फोर मार्क्स अलॉट करिए, और अगर गलत है तो माइनस वन की मार्किंग कर लीजिए from your total marks, okay. और लास्ट में जो भी स्कोर होगा वो आप मुझे ज़रूर बताएं। नेक्स्ट है third question, select the wrong statement. Now यहाँ पर आपके सामने चार स्टेटमेंट्स लिखी हुई हैं और आपको रॉन्ग स्टेटमेंट को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। Option number A, cyanobacteria lack flagellated cell, B mycoplasma is a wall less micro organism, C bacterial cell wall is made up of peptidoglycan, या फिर D pili and fimbriae are mainly involve in motility of bacterial cells. It is a question of NEET 2016. The correct option here is option number D, pili and fimbriae are mainly involved in motility of bacterial cell. ठीक है, जबकि ये गलत है, पिली और फिम-, आ, फिम्ब्रे जो है मेनली सिर्फ और सिर्फ मोटिलिटी में नहीं इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, इस सरफेस एरिया को कवर करने के लिए भी काम आते हैं। सो इनका मेनली ये फंक्शन नहीं होता है, इसलिए ये रॉन्ग स्टेटमेंट हुई हमारी। नेक्स्ट हम चलते हैं सिलेक्ट द मिसमैच। यहाँ पर आपको मिसमैच को सिलेक्ट करना है कि किसकी मैचिंग गलत की गई है। नीट 2016 का ये क्वेश्चन है। Option number A, protist is matched with eukaryotes, methanogens prokaryote, C gas vacuoles green bacteria, या फिर D large central vacuoles with animal cell. So the correct option here is option number D, large central vacuoles with animal cell. जबकि ऐसा नहीं होता है, हमें, आ, जो वैक्यूल्स है जो हमें वो कहाँ देखने को मिलता है, प्लांट सेल के अंदर, not in the animal cell. Next है which of the following structure is not found in prokaryotic cell. इनमें से कौन सा स्ट्रक्चर है जो कि प्रोकैरियोटिक सेल्स के अंदर नहीं पाया जाता है? Option number A plasma membrane, option number B nuclear membrane, option number C ribosome, या फिर option number D mesosome. It was a question of re A I P M T 2015। So the correct option here is option number B, nuclear envelope. ठीक है, न्यूक्लियर एनवलप आपको प्रोकैरियोटिक सेल्स के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट है which of the following are not membrane bound. ठीक है, इनमें से कौन सा आप कह सकते हो स्ट्रक्चर जो है जो कि मेम्ब्रेन बाउंड नहीं है, जिसके आसपास आपको मेम्ब्रेन देखने को नहीं मिलेगी। री A I P M T 2015 का क्वेश्चन है। Option number A mesosomes, option number B vacuoles, option number C ribosome, option number D lysosome.
So the correct option here is option number C, ribosome. Ribosome के आसपास आपको मेम्ब्रेन देखने को नहीं मिलेगी। नेक्स्ट है हमारा seventh question, cellular organelles with membranes are. Option number A lysosome, B sorry lysosome, Golgi apparatus and mitochondria. देखो यहाँ पर आपको बता रखा है कि उन सेल्यूलर ऑर्गेनल्स का नाम बताना है जो जिनके आसपास क्या होती है, मेम्ब्रेन्स। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ ग्रुप्स में उसको डिवाइड किया गया है, आपको सही ग्रुप को सिलेक्ट करना है। ऑप्शन नंबर ए है lysosome, Golgi apparatus and mitochondria, B nuclei, ribosome and mitochondria, C chromosome, ribosome and endoplasmic reticulum, या फिर D endoplasmic reticulum, ribosome and nuclei. It was a question of re AIPMT 2015. So the correct option is option number A, lysosomes, Golgi apparatus and mitochondria. ठीक है, तो इन सभी के पास क्या होता है, मेम्ब्रेन आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है a protoplast is a cell. ठीक है, प्रोटोप्लास्ट एक सेल है, किस तरीके का सेल है वो आपको यहाँ पर बताना है। ये री AIPMT 2015 का क्वेश्चन है। Option number A without cell wall, B without plasma membrane, C without nucleus, या फिर D undergoing division. So protoplast जो है वो किस तरीके का सेल है? The correct option here is a protoplast is a cell without cell wall. Okay, next हम चलते हैं ninth question, Balbiani rings are sites of. Option number A RNA and protein synthesis, option number B lipid synthesis, option number C nucleotide synthesis, या फिर option number D polysaccharide synthesis. It was a question of re AIPMT 2015. So the correct option here is option number A RNA and protein synthesis. So Balbiani rings जो हैं वहाँ पर क्या बनता है, आरएनए और प्रोटीन सिंथेसिस। नेक्स्ट है the Golgi complex plays a major role in. Option number A in trapping the light and transforming it into chemical energy, option number B in digesting proteins and carbohydrates, option number C as energy transferring organelles, option number D in post trans, uh, sorry translational modification of protein and glycosidation of lipid. It was a question of NEET 2013. आपको यहाँ पर बताना है कि गोल्गाई कॉम्प्लेक्स का मेन काम क्या होता है। So option number D is the correct option because it is the major function of Golgi complex, because the Golgi complex plays a major role in post translational modification of protein. ठीक है, यानी कि आपका जब ट्रांसलेशन हो जाता है, प्रोटीन बन गया है आरएनए से, उसके बाद उसकी मॉडिफिकेशन के अंदर कौन काम आता है, आपका गोल्गाई कॉम्प्लेक्स। और लिपिड्स की ग्लाइकोसाइडेशन के अंदर भी कौन काम आता है, Golgi complex. Okay, नेक्स्ट हम चलते हैं eleventh question, a major site for synthesis of lipid is. ठीक है, लिपिड के बनने की मेजर साइट कौन सी है? Option number A rough endoplasmic reticulum, B smooth endoplasmic reticulum, C symplast या फिर डी न्यूक्लियोप्लाज्म। लिपिड जो है वो कहाँ पर बनेगा? It was a question of NEET 2013. The correct option here is option number B, smooth endoplasmic reticulum. ठीक है, सो मेजर साइट कौन सी है लिपिड्स के बनने की? Smooth endoplasmic reticulum. Next है which one of the following cell organelle is enclosed by a single membrane. इनमें से कौन सा सेल ऑर्गेनल है जो कि एक सिंगल मेम्ब्रेन से बाउंडेड है, एनक्लोज्ड है? AIPMT 2016 का क्वेश्चन है। Option number A mitochondria, option number B chloroplast, option number C lysosome या फिर option number D nuclei. So the correct option here is option number C lysosome. Lysosome जो है वो एक सिंगल मेम्ब्रेन से एनक्लोज्ड होता है। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर thirteenth question, microtubules are the constituents of. Option number A cilia, flagella and peroxisomes, option number B spindle fibres, centrioles and cilia, option number C centrioles, spindle fibres, chromatin या फिर option number D centro sorry centrosome, nucleosome and centrioles. It was a question of AIPMT 2016. The correct option here is option number B, spindle fibers, centrioles and cilia. ठीक है, सो माइक्रोट्यूब्यूल्स जो है ना वो किसके कॉन्स्टिट्यूएंट है? स्पिंडल फाइबर्स, सेंट्रियोल्स और सीलिया के। ओके, नेक्स्ट है साइटोक्रोम्स आर फाउंड इन। आपको साइटोक्रोम कहाँ पर देखने को मिलेंगे? Option number A lysosomes, B matrix of mitochondria, C outer wall of mitochondria या फिर D cristae of mitochondria. It was a question of AIPMT 2015. The correct option here is cytochromes are found in option number D, cristae of mitochondria. Next हम चलते हैं select the correct matching in the following pairs. यहाँ पर आपको करेक्ट मैचिंग को सिलेक्ट करना है, यानी कि किस कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि करेक्ट मैच किया गया है। ये क्वेश्चन है आपका AIPMT 2015 का। ऑप्शन नंबर ए है rough endoplasmic reticulum is matched with oxidation of fatty acid, B smooth endoplasmic reticulum oxidation of phospholipid, C smooth endoplasmic reticulum synthesis of lipid, rough endoplasmic reticulum synthesis of glycogen. Now ये आंसर हमें पता होना चाहिए बिकॉज सेम क्वेश्चन हम इससे पहले कवर कर चुके हैं, लेकिन एक अलग फॉर्म में।
So the correct option here is, I hope आप सभी ने कमेंट कर दिया होगा। The correct option here is option number C, smooth endoplasmic reticulum synthesis of lipid. ठीक है, यानी कि जो लिपिड है उसका मेजरली वो कहाँ सिंथेसाइज होता है? स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। ये करेक्ट मैचिंग है आपकी। नेक्स्ट चलते हैं, DNA is not present in, इनमें से किसके अंदर डीएनए नहीं प्रेजेंट होता है? Option number A mitochondria, B chloroplast, C ribosome या फिर D nucleus. It was a question of AIPMT 2015। The correct option here is option number C ribosome. ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है बिकॉज डीएनए जो है आपको राइबोसोम के अंदर दिखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट है the structures that are formed by stacking of organised flattened membrane sac in the chloroplast are, option number A stroma, option number B cristae, option number C grana या फिर option number D stroma lamella. आपको क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो फ्लैटेंड स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं वो क्या, क्या होते हैं? It was a question of AIPMT 2015। The correct option here is grana. ठीक है, जो आपको इस तरीके से फ्लैट स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं क्लोरोप्लास्ट के अंदर, ठीक है, अलग-अलग जगहों पर ऐसे स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं, वो क्या होते हैं? ग्रेना। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं, nuclear envelope is a derivative of, nuclear envelope किसका डेरिवेटिव है इनमें से? Option number A rough endoplasmic reticulum, B smooth endoplasmic reticulum, C membrane of Golgi complex या फिर D microtubules. So the correct option here is option number B smooth endoplasmic reticulum. जो आपका न्यूक्लियर एनवलप है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा? स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। It was the question of AIPMT 2015। Next चलते हैं, the osmotic expansion of a cell kept in water is chiefly regulated by, ठीक है, यानी कि जो आपका ऑस्मोटिक एक्सपेंशन है किसी भी सेल का, ठीक है, किसी भी सेल की ऑस्मोटिक कैपेसिटी जो है वो पानी के अंदर किस तरीके से रेगुलेट की जाती है? Option number A through plastid, B ribosomes, C mitochondria या फिर D through vacuoles. It was a question of AIPMT 2014 and the correct option here is option number D vacuoles. Okay, next हम चलते हैं, which structures perform the function of mitochondria in bacteria. इनमें से कौन सा स्ट्रक्चर जो है बैक्टीरिया के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया का काम करता है? Option number A cell wall, B mesosomes, C nucleoid या फिर D ribosome. So the correct option here is option number B mesosomes. ठीक है, it was a question of AIPMT 2014. Next है twenty first question, enzymes associated with converting fats to carbohydrates are located in, option number A liposomes, यहाँ पे लाइबोसोम्स होगा, B Golgi bodies, C glyco sorry glyoxysomes या फिर D microsomes.
So the correct option here is option number C, glyoxysomes. Okay, I am very sorry, पहले प्रोनाउंस गलत कर दिया था। Okay, it was a question of CBSE 1999। Next है which organelle is absent in animal cell. इनमें से कौन सा ऑर्गेनल है, सेल ऑर्गेनल है जो कि एनिमल सेल के अंदर नहीं पाया जाता है? Option number A chloroplast, option number B Golgi apparatus, option number C endoplasmic reticulum, या फिर option number D lysosomes. So the correct option here is option number C chloroplast. आपको एनिमल सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट हम चलते हैं ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन की तरफ। What is true of ribosome, यानी कि राइबोसोम के बारे में यहाँ पर क्या सही स्टेटमेंट लिखी हुई है। Option number A prokaryotic ribosome are eighty S, B composed of RNA and proteins, C found only in eukaryotic cell, या फिर D they are self splicing introns of some RNAs. So the correct option here is, so जो राइबोसोम के बारे में सही यहाँ पर स्टेटमेंट है वो है option number B that they are composed of RNA and proteins. Okay, it was a question of CBSE 2012। Next है which of the following statement are true about endoplasmic reticulum. यहाँ पर आपके सामने चार स्टेटमेंट लिखी हुई है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में, आपको बताना है इनमें से कितनी स्टेटमेंट सही हैं। Option number A, not option number A, पहले स्टेटमेंट देख लेते हैं। Smooth endoplasmic reticulum makes lipid. B, it is also called the control center of the cell. C, it processes carbohydrates. D, it processes, uh, sorry, it modifies chemicals that are toxic to the cell. So the correct option here is option number B, 1, 3 and 4. Smooth endoplasmic reticulum जो है वो लिपिड बनाती है, बिल्कुल सही है। सी, आ, सी हमारा है इट प्रोसेसेस कार्बोहाइड्रेट, बिल्कुल सही है। ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है वो कार्बोहाइड्रेट्स में से ही एनर्जी लेते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है हमारा it modifies chemicals that are toxic to the cell. जो केमिकल्स सेल के लिए टॉक्सिक हैं उनको मॉडिफाई कर देते हैं। ओके, तो ये सी वाला जो है ना इट प्रोसेस कार्बोहाइड्रेट, ये वाला मैंने गलत बताया, इट प्रोसेस कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट को प्रोसेस करते हैं ये, ना कि उससे एनर्जी लेते हैं। ओके, सो हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है twenty fifth question, prokaryotic genetic system has option number A DNA but no histone, C both DNA and histones, C neither DNA nor histones, या फिर डी आइदर डीएनए और हिस्टोन्स। सो प्रोकैरियोटिक जेनेटिक सिस्टम के पास इनमें से क्या होता है?
So the correct option here is they have DNA but no histone. ठीक है, प्रोकैरियोटिक जेनेटिक सिस्टम के पास डीएनए होता है बट हिस्टोन्स नहीं होते हैं। नेक्स्ट है which one of the following organelle digest the old organelle that are no longer useful to the cell. इनमें से कौन सा सेल ऑर्गेनल है जो कि अपने पुराने वाले ऑर्गेनल को खा जाता है, डाइजेस्ट कर लेता है, जो कि अब किसी काम के नहीं रहे हैं सेल के लिए। Okay, option number A ribosome, B mitochondria, C lysosomes या फिर D chromatin. So the correct option here is option number C lysosome. Lysosome ही एक ऐसे ऑर्गेनल्स हैं जो कि अपने पुराने ऑर्गेनल्स को खा जाते हैं बिकॉज उनको पता है कि अब वो पुराने ऑर्गेनल्स सेल के लिए किसी भी तरीके से यूजफुल नहीं है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है plasmodesmata are located in narrow areas of. Plasmodesmata जो है वो कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, लोकेशन क्या है उनकी? Option number A cell walls, B protoplasm, C cellulose या फिर D nuclei. So the correct option here is option number A cell wall. Next हम चलते हैं which of the following is an example of cell devoid of nuclear membrane and mitochondria is? Option number A bacterial cell, B sperm, C protista and D sponge cell. So the correct option here is option number A, wait a second, option number A bacterial cell. Next question पे चलते हैं। Twenty ninth, lampbrush chromosomes are seen in. Option number A, कोई बात नहीं अगर पहली बार नाम सुन रहे हो तो इट्स ओके। इस क्वेश्चन को नोट कर लेना अपनी नोटबुक में जिसके अंदर आप मिस्टेक्स नोट करते हो अपनी, और इसको बार बार रिवाइज करना याद हो जाएगा। Okay, so lampbrush chromosomes are seen in option number A prophase, B mitotic metaphase, C mitosis या फिर D meiotic prophase. So the correct option here is option number D meiotic prophase. आपको लैम्प ब्रश क्रोम, लैम्प ब्रश क्रोमोसोम्स जो हैं वो मियोटिक प्रोफेज के अंदर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है which one of the following is not considered as a part of the endomembrane system. Endomembrane system का पार्ट इनमें से किसको नहीं माना जाता है? Option number A vacuole, B lysosome, C Golgi complex and D peroxisome. So the correct option here is option number D peroxisome. Peroxisome जो है एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट नहीं कहलाया जाता है। ओके सो गाइज यहाँ पर हमने हमारे थर्टी MCQs कंप्लीट किए हैं। अगर आपको और भी ज़्यादा अलग-अलग चैप्टर्स के MCQ videos चाहिए तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वो जो रेड कलर का बटन है उसे दबाकर हमारी फैमिली का पार्ट बनिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि नेक्स्ट जो वीडियो आने वाली है उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँचे। और अगर आपके दिमाग में अभी भी कोई डाउट है या फिर आपको कोई क्वेश्चन मुझसे पूछना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर Singh creation Education नाम से मेरा हैंडल है, इंस्टाग्राम हैंडल, आप वहाँ पर जाकर मुझसे पूछ सकते हैं। Okay, so with that said guys, thank you so much, have a good day, bye bye.